राधे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Educational Adda में। दोस्तों, हम लोग करंट अफेयर्स की सीरीज को कवर कर रहे हैं, जिसमें हम लोग पिछले पूरे एक साल के करंट अफेयर्स को वन लाइनर के माध्यम से कवर कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों ने जनवरी, फरवरी और मार्च के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया। आज के वीडियो में हम लोग मार्च के बचे हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों को और अप्रैल की करंट अफेयर्स को वन लाइनर के माध्यम से कवर करेंगे। तो अगर आपने हमारी पहले की वीडियोस को नहीं देखा है तो उसे देख लीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली सारी महत्वपूर्ण वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। आज का पहला प्रश्न है, 26 मार्च 2023 को किस देश ने एनएचपीसी लिमिटेड को सेती नदी जल विद्युत परियोजना का अध्ययन करने की अनुमति दी है? तो दोस्तों, नेपाल के द्वारा एनएचपीसी लिमिटेड को सेती नदी जल विद्युत परियोजना का अध्ययन करने की अनुमति दी है। किसे दिया गया है? नेपाल को दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, 26 मार्च 2023 को एनजीटी ने रामसर स्थलों की सुरक्षा में विफल रहने पर किस राज्य पर 10 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? दोस्तों, केरल सरकार पर 10 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया गया है एनजीटी के द्वारा। और क्यों लगाया गया है? तो रामसर स्थल की सुरक्षा में विफलता के कारण लगाया गया है। अगला क्वेश्चन है, 26 मार्च 2023 को किसे एशियाई हॉकी फेडरेशन की एथलीट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो सलीमा टेटे को एशियाई हॉकी फेडरेशन की एथलीट एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। किसे किया गया है? सलीमा टेटे को। अगला क्वेश्चन है, 27 मार्च 2023 को महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों, मुंबई इंडियंस के द्वारा दिल्ली कैपिटल को हराकर महिला प्रीमियर लीग 2023 का खिताब जीता गया। किसके द्वारा जीता गया? मुंबई मुंबई इंडियन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, 27 मार्च 2023 को इसरो ने कितने उपग्रहों के साथ भारत के सबसे भारी L V M three rocket का प्रक्षेपण किया? तो दोस्तों, 36 उपग्रहों के साथ भारत की सबसे भारी L V M three rocket का प्रक्षेपण इसरो के द्वारा किया गया। कितने उपग्रहों के साथ? 36 उपग्रहों के साथ। अगला क्वेश्चन है, 27 मार्च 2023 को I S S F विश्व कप 2023 में 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में मनु भाकर ने कौन सा पदक जीता? दोस्तों, मनु भाकर के द्वारा कांस्य पदक जीता गया। अगला क्वेश्चन है, 27 से 29 मार्च 2023 तक जी ट्वेंटी पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह की दूसरी बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो ये गांधीनगर गुजरात में आयोजित की गई जी ट्वेंटी पर्यावरण जल विद्युत स्थिरता कार्यक्रम समूह की दूसरी बैठक।
अगला क्वेश्चन है, वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 किसने जीता? तो आलिया मीर के द्वारा जीता गया वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023। अगला क्वेश्चन है, 27 मार्च 2023 को किस देश की पूर्व राष्ट्रपति डिमला रूसेफ को न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो ब्राजील की पूर्व राष्ट्रपति डिमला रूसेफ को न्यू डेवलपमेंट बैंक एनडीबी के द्वारा अध्यक्ष के रूप में चुना गया। अगला क्वेश्चन है, 28 मार्च 2023 को किसने बेंगलुरु में भगवान बासवेश्वर और नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की मूर्ति का अनावरण किया? दोस्तों अमित शाह के द्वारा भगवान बासवेश्वर तथा नाद प्रभु केम्पेगौड़ा की मूर्ति का अनावरण किया गया। अगला क्वेश्चन है, 28 मार्च 2023 को किस देश के प्रधानमंत्री ने देशव्यापी विरोध विरोध के बाद न्यायिक सुरक्षा को स्थगित करने की घोषणा की है? तो दोस्तों इजराइल के प्रधानमंत्री के द्वारा देशव्यापी विरोध के बाद न्यायिक सुरक्षा स्थगित करने की घोषणा कर दी गई। अगला क्वेश्चन है, 28 मार्च 2023 को गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफा तक तैर तैर कर पार करने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? तो दोस्तों कृष्ण प्रकाश बने हैं गेटवे ऑफ इंडिया से एलिफेंटा गुफा तक तैरकर पार करने वाले पहले व्यक्ति। अगला प्रश्न है, 28 मार्च 2023 को किस बैंक ने सिलिकॉन वैली बैंक का अधिग्रहण किया? तो दोस्तों सिलिकॉन वैली बैंक का अधिग्रहण फास्ट सिटीजन्स बैंक के द्वारा किया गया। किसके द्वारा? फास्ट सिटीजन्स बैंक के द्वारा किया गया। अगला क्वेश्चन है, 28 मार्च 2023 को चर्चा में रहा होपी किस देश में रहने वाले लोग का एक जातीय समूह है? तो दोस्तों होपी अमेरिका में रहने वाले एक लोगों की जातीय समूह है। अगला क्वेश्चन है, 28 मार्च 2023 को कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ने वर्ष 2022-23 के लिए ब्याज दर पर ब्याज दर बढ़ाकर कितना प्रतिशत कर दिया है? तो 8.15% कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, 29 मार्च 2023 को किस बैंक ने अपनी पहली इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की है? तो यस बैंक के द्वारा अपनी पहली इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जारी की गई है। किसके द्वारा की गई है? यस बैंक के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, 29 मार्च 2023 को किस देश ने घातक मार्बर्ग वायरस बीमारी के प्रकोप की घोषणा की है? दोस्तों मार्बर्ग वायरस की घोषणा तंजानिया के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन है, 29 मार्च 2023 को किस राज्य के एनजीओ तपोवन को चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों असम राज्य के एनजीओ तपोवन को चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया। अगला क्वेश्चन है, 29 मार्च 2023 को कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन का संवाद साझेदार बना? तो सऊदी अरब सऊदी अरब जो है दोस्तों शंघाई सहयोग संगठन का संवाद साझेदार बना। अगला क्वेश्चन है, 30 मार्च 2023 को आर्टन कैपिटल द्वारा जारी पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में कौन शीर्ष पर रहा? तो आर्टन कैपिटल द्वारा यूएई, आर्टन कैपिटल द्वारा जारी पासपोर्ट इंडेक्स में यूएई शीर्ष पर रहा। अगला क्वेश्चन है, 30 मार्च 2023 को जी ट्वेंटी आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की बैठक कहाँ शुरू हुई? तो ये गांधीनगर गुजरात में शुरू की गई है। अगला क्वेश्चन है, 30 मार्च 2023 को क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज रैंकिंग 2023 के अनुसार एशिया में सबसे अधिक प्रतिनिधित्व वाला देश कौन है? तो चीन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, 30 मार्च 2023 को किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पथश्री रास्ताश्री परियोजना की शुरुआत की है? तो पथश्री रास्ताश्री परियोजना की शुरुआत पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो पश्चिम बंगाल सरकार के द्वारा शुरू किया गया है पथश्री रास्ताश्री परियोजना। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की कांगड़ा चाय को यूरोपीय जीआई टैग मिला है? तो कांगड़ा चाय हिमाचल प्रदेश का है और हिमाचल प्रदेश की कांगड़ा चाय को जीआई टैग प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन है, तीस तीस मार्च 2023 को फुलंगे नामक पुस्तक का विमोचन हुआ, इसे किसने लिखा? तो फुलंगे नामक पुस्तक के लेखक लेखनाथ छेत्री हैं, जो कि दार्जिलिंग के लेखक हैं। कौन लिखे हैं फुलंगे नामक पुस्तक? तो लेखनाथ छेत्री लिखे हैं। अगला क्वेश्चन है, 30 मार्च 2023 को जी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने हैं? तो दोस्तों जी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज साकिब अल हसन है। कौन है? साकिब अल हसन, जो कि बांग्लादेश के हैं। अगला क्वेश्चन है, 30 मार्च को किस राज्य की स्थापना दिवस मनाया जाता है? तो दोस्तों 30 मार्च को राजस्थान का स्थापना दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, 30 मार्च 2023 को पहले इंटरनेशनल क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो दोस्तों नई दिल्ली में शुरू किया गया है पहले इंटरनेशनल क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव। अगला क्वेश्चन है, 31 मार्च 2023 को बीसीसीआई ने टाटा आईपीएल 2023 के लिए किसे अपना आधिकारिक भागीदार बनाया? तो हार्बल लाइफ को बनाया गया है। बीसीसीआई ने हार्बल लाइफ को टाटा आईपीएल 2023 के लिए अपना आधिकारिक साझेदार बनाया। अगला क्वेश्चन है, 31 मार्च 2023 को भारत के इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो सयंतान दास कोलकाता के हैं। ये इक्यासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर के ग्रैंड मास्टर बने। अगला क्वेश्चन है, 1 अप्रैल 2023 को किस राज्य सरकार ने शिक्षा और रोजगार में 10% ईडब्ल्यूएस यानी कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग कोटा अधिसूची जारी किया है? तो दोस्तों कर्नाटक सरकार के द्वारा शिक्षा और रोजगार में 10% कोटा अधिसूची जारी किया गया किया है ईडब्ल्यूएस के द्वारा के लिए। अगला क्वेश्चन है, एक अप्रैल 2023 को भारतीय रेलवे ने किस राज्य में 100 परसेंट रेलवे विद्युतीकरण हासिल की है? तो दोस्तों, हरियाणा में 100 प्रतिशत रेल विद्युतीकरण हासिल कर लिया गया है भारतीय रेलवे के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनेगा? तो जयपुर, राजस्थान में दुनिया का दूस, दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनेगा। आप हमें कमेंट में बताएँ कि पहला सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ स्थित है। अगला क्वेश्चन है, एक अप्रैल 2023 को नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो अमित छत्री को नासा के द्वारा मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन है, एक अप्रैल 2023 को डब्ल्यू एच ओ ने अजरबैजान और किस देश को मलेरिया मुक्त देश के रूप में प्रमाणित किया? तो तजाकिस्तान और अजरबैजान को डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मलेरिया मुक्त देश के रूप में प्रमाणित किया है। अगला क्वेश्चन है, दो अप्रैल 2023 को दिल्ली इंटरनेशनल ओपन शतरंज खिताब किसने जीता? तो अरविंद चिदम्बरम के द्वारा दिल्ली इंटरनेशनल ओपन शतरंज का खिताब जीता गया। अगला क्वेश्चन है, एक से चार अप्रैल 2023 तक दूसरी G twenty tourism working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो सिलीगुड़ी तथा दार्जिलिंग में आयोजित की गई दूसरी G twenty tourism working group की बैठक। अगला प्रश्न है, दो अप्रैल 2023 को नाटो का इकतीसवां सदस्य देश बना। दोस्तों, फिनलैंड दो अप्रैल 2023 को नाटो का इकतीसवां सदस्य बना। अगला क्वेश्चन है, तापमान वृद्धि में योगदान के मामले में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? तो तापमान वृद्धि में अमेरिका सबसे ज़्यादा तापमान वृद्धि कर रहा है और शीर्ष पर रहा है कौन रहा है? अमेरिका रहा है तापमान वृद्धि में। अगला क्वेश्चन है, दो अप्रैल 2023 को यूरोपियन यूनियन ने किस देश के को उच्च जोखिम वाले तृतीय देश क्षेत्राधिकार सूची से हटाया? तो पाकिस्तान को हटाया। अगला क्वेश्चन है, दो अप्रैल 2023 को दूसरी एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ शुरू हुई? तो ये गांधीनगर गुजरात में शुरू हुई दूसरी एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की बैठक। अगला क्वेश्चन है, दो अप्रैल 2023 को भारत और कौन से देश रुपए में व्यापार करने पर सहमत हुए? तो मलेरी, मलेशिया और भारत रुपए में व्यापार करने पर सहमत हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, दो अप्रैल 2023 को किस टेनिस खिलाड़ी ने अपना पहला मियामी ओपन खिताब जीता? तो पेट्रा क्वितोवा के द्वारा अपना पहला मियामी ओपन खिताब जीता गया। अगला क्वेश्चन है, किसने अपना पहला ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीता? तो मैक्स वर्स्टप्पन के द्वारा ऑस्ट्रेलियाई ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब जीता गया। अगला क्वेश्चन है, तीन अप्रैल 2023 को हिंदू फोबिया की निंदा करने वाला पहला अमेरिकी राज्य कौन बना है? तो जॉर्जिया बना है, जिसने हिंदू फोबिया की निंदा की है। अगला प्रश्न है, किस देश ने नए संविधान पर जनमत संग्रह करवाया? तो उज्बेकिस्तान के द्वारा नए संविधान पर जनमत संग्रह करवाया गया। अगला क्वेश्चन है, तीन अप्रैल 2023 को आईपीएल इतिहास में सबसे तेज 50 विकेट लेने वाले भारतीय बने हैं। तो सलीम अहमद बने हैं आईपीएल इतिहास में सबसे तेज 50 विकेट लेने वाले पहले भारतीय। अगला क्वेश्चन है, चार अप्रैल 2023 को चीन ने किस भारतीय राज्य में 11 स्थानों का नाम बदलने की घोषणा की है? तो अरुणाचल प्रदेश के द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन है, फ्रांस ने बास्टिल डे परेड में किसे आमंत्रित किया? तो बास्टिल डे परेड में नरेंद्र मोदी को आमंत्रित किया गया फ्रांस के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, चार अप्रैल 2023 को अनुमानित टीबी मामलों के लिए खुद का मॉडल विकसित करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना है? तो वो भारत बना है। अगला क्वेश्चन है, चार अप्रैल 2023 को किसने लुआंची पहनकर अफ्रीका में माउंट किलिमान किलिमंजारो को फतेह किया है? तो अंजलि शर्मा के द्वारा लुआंचरी पहनकर अफ्रीका के माउंट किलिमंजारो को फतेह की है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की बसोहली पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है? दोस्तों बसोहली पेंटिंग जम्मू कश्मीर की है और जम्मू कश्मीर के ही बसोहली पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, चार अप्रैल 2023 को किस राज्य सरकार ने गर्मी को मात देने हेतु स्कूल रूफ पॉलिसी शुरू की है? तो तेलंगाना के तेलंगाना सरकार ने गर्मी को मात देने के लिए कूल रूफ पॉलिसी शुरू की है। अगला क्वेश्चन है, पाँच अप्रैल 2023 को किस स्टार्टअप ने three D printed cryogenic engine का सफल परीक्षण किया? तो स्काईरूट एयर एरोस्पेस के द्वारा three D printing cryogenic engine का सफल परीक्षण किया गया। अगला क्वेश्चन है, पाँच अप्रैल 2023 को सूच सूचना अनुसार कौन सा देश अमेरिका से हेली फायर मिसाइल और एम के फिफ्टी फोर टॉरपीडो खरीदा? तो भारत ने खरीदा। अगला क्वेश्चन है, पाँच अप्रैल 2023 को किस देश ने बड़े निवेश को आकर्षित करने के लिए गोल्डन लाइसेंस लॉन्च किया है? तो गोल्डन लाइसेंस बहरीन के द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, पाँच अप्रैल 2023 को किस देश ने नया ओपन थर्टीन जासूसी सैटेलाइट अंतरिक्ष में लॉन्च किया गया है? तो इजराइल के द्वारा ओफेक थर्टीन जासूसी सैटेलाइट लॉन्च किया गया। अगला प्रश्न है, किस राज्य के मरचा चावल को जीआई टैग दिया गया है? तो दोस्तों बिहार राज्य के मरचा चावल को जीआई टैग दिया गया। अगला क्वेश्चन है, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? तो कर्नाटक राज्य इंडियन जस्टिस रिपोर्ट 2023 में शीर्ष पर रहा है।
अगला क्वेश्चन है, पाँच अप्रैल 2023 को किसे फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो किरण नादर को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला प्रश्न है, 6 अप्रैल 2023 को मोरिलबोन क्रिकेट क्लब ने महेंद्र सिंह धोनी सहित कितने भारतीय खिलाड़ी को आजीवन मानद सदस्यता प्रदान की है? तो पाँच खिलाड़ी को मोरिलबोन क्रिकेट क्लब के द्वारा भारतीय आजीविक मानद सदस्यता प्रदान की। अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश राष्ट्रपति को पोलैंड का शीर्ष पुरस्कार प्रदान किया गया? तो यूक्रेन के राष्ट्रपति को पोलैंड का शीर्ष पुरस्कार प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन है, 6 अप्रैल 2023 को किस राज्य सरकार ने लोकतंत्र प्रहारी सम्मान अधिनियम को निरस्त किया? तो हिमाचल प्रदेश के द्वारा किया गया। अगला क्वेश्चन है, 6 अप्रैल 2023 को ICC men's T twenty I cricket के अंपायर बनने वाली पहली महिला कौन बनी? तो किम कॉटन बनी, जो कि न्यूजीलैंड की रहनी रहने वाली है। वो ICC men's T twenty cricket में अंपायर बनने वाली पहली महिला बनी। कौन बनी? किम कॉटन बनी। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य की वुड कार्विंग को जीआई टैग मिला है? तो लद्दाख की वुड कार्विंग को जीआई टैग दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसे युवा यूरोलॉजिस्ट पुरस्कार मिला है? तो डॉक्टर नित्या अब्राहम को युवा यूरोलॉजिस्ट पुरस्कार दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, सात अप्रैल 2023 को दुनिया का सबसे व्यस्त एयरपोर्ट किसे घोषित किया गया? तो हार्ट्सफील्ड जैक्सन को, जो कि अटलांटा में स्थित है, इसे सबसे व्यस्त एयरपोर्ट के रूप में घोषित किया गया। किसे? हार्ट्सफील्ड जैक्सन को। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के नागरी दुबराज चावल को जीआई टैग मिला है? तो नागरी दुबराज चावल छत्तीसगढ़ के नागरी दुबराज चावल को जीआई टैग मिला। अगला क्वेश्चन है, सात अप्रैल 2023 को जारी फीफा रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? दोस्तों तो सात अप्रैल 2023 को फीफा रैंकिंग में अर्जेंटीना शीर्ष पर रहा है। अगला क्वेश्चन है, सात अप्रैल 2023 को किस राज्य सरकार ने पहली महिला सहकारी निधि महिला निधि शुरू की है? तो राजस्थान सरकार के द्वारा महिला निधि शुरू किया गया है। किसके द्वारा शुरू किया गया? राजस्थान सरकार के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, सात अप्रैल 2023 को किस देश को पुरुषों के अंडर सेवनटीन फीफा वर्ल्ड कप की मेजबानी से हटा दिया गया? तो पेरू को हटा दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, सात अप्रैल 2023 को किस राज्य के भगवान हनुमान जी की चौवन फीट ऊंची प्रतिमा का प्रतिमा का अनावरण किया गया? तो गुजरात सरकार के द्वारा किया गया। अगला क्वेश्चन है, सात अप्रैल 2023 को किसे 2023 के लिए टाइम हंड्रेड रीडर पोल की विजेता चुना गया?
दोस्तों, शाहरुख खान को time hundred read reader poll का विजेता चुना गया। अगला क्वेश्चन है, सात अप्रैल 2023 को संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच कहाँ शुरू हुआ है? तो दोस्तों, संयुक्त सैन्य अभ्यास कवच अंडमान निकोबार में शुरू हुआ। अगला क्वेश्चन है, कहाँ शुरू हुआ है कवच? अंडमान निकोबार। अगला क्वेश्चन है, सात अप्रैल 2023 को फोर्ब्स द्वारा जारी अरबपतियों की सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो बर्नार्ड अर्नोल्ट रहा है अरबपतियों की सूची में शीर्ष पर। कौन रहा है? बर्नार्ड अर्नोल्ड रहा है। अगला क्वेश्चन है, आठ अप्रैल 2023 को किसने प्रवाह पोर्टल लॉन्च किया है? तो आरबीआई के द्वारा प्रवाह पोर्टल लॉन्च किया गया। अगला क्वेश्चन है, अडानी पावर लिमिटेड ने किस देश में बिजली सप्लाई शुरू की है? तो बांग्लादेश के द्वारा अडानी पावर लिमिटेड में बिजली सप्लाई शुरू की गई है। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के लंगड़ा आम को जीआई टैग दिया गया? तो उत्तर प्रदेश के लंगड़ा आम को जीआई टैग दिया गया है। किस देश के किस राज्य को दिया गया है? तो उत्तर प्रदेश राज्य को। अगला प्रश्न है, आठ अप्रैल 2023 को भारतीय नौसेना ने अपतटीय सुरक्षा अभ्यास प्रस्थान कहाँ आयोजित किया है? तो दोस्तों, भारतीय नौसेना ने अपतटीय सुरक्षा प्रस्थान को मुंबई में आयोजित किया। कहाँ आयोजित किया? मुंबई में आयोजित किया। अगला क्वेश्चन है, आठ अप्रैल 2023 को लगातार छठे महीने भारत का सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्तिकर्ता कौन बना है? तो दोस्तों, रूस बना है छठे महीने भारत का सबसे बड़ा कच्चा तेल आपूर्ति देश। अगला प्रश्न है, आठ अप्रैल 2023 को किस देश की स्पेस कंपनी स्पेस पायनियर ने तियानलोन टू रॉकेट का सफल परीक्षण किया है? दोस्तों, चीन के द्वारा स्पेस पायनियर ने तानियान लोन टू को तानियान लोन टू रॉकेट का सफल परीक्षण किया है। अगला क्वेश्चन है, नौ अप्रैल 2023 को G twenty development working group की दूसरी बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो दोस्तों, G twenty development working group की बैठक केरल में शुरू की गई। अगला क्वेश्चन है, नौ अप्रैल 2023 को यूके की रॉयल एयर फोर्स फोर्स के वॉर वारंट ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो सब्बी सुब्रमण्यम को यूके की रॉयल एयर फोर्स के वारंट ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया। किसे किया है? सब्बी सुब्रमण्यम को। अगला क्वेश्चन है, नौ अप्रैल 2023 को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा सुखाई थर्टीन थर्टी एम के आई विमान में ऐतिहासिक उड़ान भरी? तो दोस्तों, असम असम के लिए भरी। अगला क्वेश्चन है, नौ अप्रैल 2023 को केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा go green go organisation cover किया है? तो सिक्किम में किया है go green go organisation cover का शुरुआत। अगला क्वेश्चन है, नौ अप्रैल 2023 को किस देश ने पानी के भीतर परमाणु हमला करने वाले ड्रोन हेइल टू का परीक्षण किया है? तो उत्तर कोरिया के द्वारा किया गया है हेइल टू का परीक्षण। अगला क्वेश्चन है, नौ अप्रैल 2023 को सूचना अनुसार किस देश के बहुराष्ट्रीय अभ्यास ओरियन में भारतीय राफेल भाग लेगा? तो दोस्तों, फ्रांस फ्रांस के बहुराष्ट्रीय अभ्यास ओरियल में भारतीय राफेल भाग लेगा। अगला क्वेश्चन है, आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन है? तो डेविड वार्नर बने हैं 6000 रन बनाने वाले खिलाड़ी। अगला क्वेश्चन है, 10 अप्रैल 2023 को किस राज्य की विधानसभा ने अनाथों के कल्याण के लिए विधेयक पारित किया है? तो हिमाचल प्रदेश के द्वारा अनाथों के कल्याण के लिए विधेयक पारित किया गया। कहाँ किया गया? तो हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, 10 अप्रैल 2023 को उत्तर प्रदेश के किस जिले में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण का प्रजनन केंद्र बना? तो महाराज महाराजगंज में बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 10 अप्रैल 2023 को जारी बाघ गणना के अनुसार भारत में वर्ष 2022 तक बाघों की आबादी बढ़कर कितनी हो गई है? तो इकतीस सौ सड़सठ हो गई है। अगला है, किसने जम्मू में ट्यूलिप गार्डन का उद्घाटन किया? तो मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में ट्यूलिप गार्डन का उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन है, 10 अप्रैल 2023 को किसने ऑरलियंस मास्टर 2023 पुरस्कार एकल खिताब जीता? तो पीयूष राजावत के द्वारा जीता गया। अगला क्वेश्चन है, 10 अप्रैल 2023 को किसने सांख्यिकी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? तो सी आर राव के द्वारा जीता गया। अगला प्रश्न है, 10 अप्रैल 2023 को गृह मंत्री अमित शाह ने कहा वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम लॉन्च किया? तो अरुणाचल प्रदेश में लॉन्च किया गया वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। तो दोस्तों, हमारा आज का सेशन यहीं तक था। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।